नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल RG CA Gyan के ऊपर। हमने लास्ट क्लास के अंदर एक नया चैप्टर की शुरुआत की थी जिसका नाम है NPO, मतलब Non Profit Organization. हमने उसके बर्ड आई व्यू किया था कि कैसे कैसे इसके अंदर रिसीट एंड Payment Account बनाया जाता है, इनकम एंड एक्सपेंडिचर account कैसे सिमिलर होता है प्रॉफिट एंड लॉस के तरह, यानी कि उसकी accounting सिमिलर होती है प्रॉफिट एंड लॉस के जैसे। And receipt and payment account को मैंने कैश account की तरह बताया था और उसके साथ साथ बैलेंस शीट में कुछ आइटम्स बताई थी कि स्पेसिफिक डोनेशन कोई चीज़ होती है, कैपिटल को कैपिटल फंड लिखा जाता है। ये सब बातें हमने की थी लास्ट क्लास के अंदर। अभी हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं एक कदम एंड शुरू करते हैं कि कैप इसका जो रिसीट एंड Payment Account है वो कैसे बनाया जाता है। उसके लिए आपको क्वेश्चन के अंदर क्या डेटा दिया जाता है जिसकी मदद से आपको रिसीट एंड Payment Account बनाना पड़ेगा एग्जाम के अंदर। तो चलिए फिर एक आ, प्यारा सा एग्जाम्पल मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एंड इसकी शुरुआत करते हैं। From the following particulars, from the following particulars, the trust prepares a receipt and payment account for the year ending 31st March 2022 लिखा गया, 2019 लिखना था यहाँ पर। 2019 के लिए हमको रिसीट एंड Payment Account बनाना है एक ट्रस्ट का, जिसके लिए हमको ये सब डेटा दिया गया है। अब इस डेटा के अंदर क्या-क्या दिया गया है वो हम लाइन टू लाइन समझ लेते हैं। सबसे पहले ट्रस्ट के पास में कितना पैसा पड़ा था हाथ में, ये कैश कितना था इनके पास में, चालीस हजार रुपए का कैश रखा हुआ था ट्रस्ट के पास में, जिसको ओपनिंग बैलेंस बोलेंगे हम, यानी कि एक अप्रैल 2018 को ट्रस्ट के पास में चालीस हजार रुपए रखे हुए थे। ये ओपनिंग बैलेंस है एंड ओपनिंग बैलेंस हमेशा एक अप्रैल को ही देखा जाता है। तो चलिए हम साथ के साथ एक रिसीट एंड Payment Account का एकदम सिंपल सा Format बनाना शुरू करते हैं। उस Format के अंदर हम डालते जाते हैं साथ के साथ में जो जो अमाउंट हमको समझ में आ रही है क्वेश्चन को देखने भर से। रिसीट एंड Payment Account का जो Format है उसमें कुछ अलग नहीं होता, ये बस एक टी शेप account होता है ये वाली साइड डेबिट साइड होती है, ये वाली साइड क्रेडिट साइड होती है। इसमें कुछ अलग बात नहीं है किसी भी account के कंपैरिजन में। आपने जितने भी लेजर बनाए हैं, अकाउंट्स बनाए हैं, तो उनके अंदर भी यही सब होता है, मैंने कुछ अलग नहीं लिखा है। यहाँ पर पार्टिकुलर्स लिखा जाता है, पार्टिकुलर्स लिख लिख सकते हो, पार्टिकुलर्स, पार्टिकुलर्स। यहाँ पर रुपीस का सिंबल लगा देना, यहाँ पर भी रुपीस का सिंबल लगा देना, चाहो तो एक लाइन डिवाइड कर देना, यहाँ पर भी कर देना। ये बन गया आपका Receipt and Payment Account का Format. अब इसके अंदर क्या-क्या होना है, ये वाली साइड पैसे आने वाली साइड है एंड ये वाली साइड पैसे जाने वाली साइड है। जैसे कि रिसीट पहले आता है तो रिसीट इसी साइड है, पेमेंट इस साइड है। तो सबसे पहले डेबिट बैलेंस होता है, जब भी कैश account बनाते हैं उसका भी बैलेंस डेबिट होता है, वहीं पर Receipt and Payment भी सिमिलर होता है, कैश बेसिस पर ही बनाया जाता है, तो इसका बैलेंस भी डेबिट होता है। डेबिट बैलेंस का मतलब क्या है, जो ओपनिंग बैलेंस आपको दिया गया है उसको यहां पर उतारना है, to opening balance. Opening balance सबसे पहले कैश का ओपनिंग बैलेंस। अब एक फर्क और है, आपको कैश और बैंक दोनों के बैलेंसेस दिए गए हैं, ओपनिंग बैलेंसेस, एंड उसके साथ साथ आपको ये दोनों के दोनों बैलेंस इस साइड उतारने हैं, Receipt and Payment Account की साइड में। ये account बनाया जाता है कैश account की तरह ही, लेकिन ये कैश account नहीं होता है, ये साल में एक बार बनाया जाता है। कैश account जो होता है वो साल में हर दिन बनाया जाता है, हर दिन जितनी भी एंट्रीज कैश की हुई वो रिकॉर्ड की जाती है, जितनी भी गया कैश वो भी रिकॉर्ड किया जाता है। यहाँ पर कैश और बैंक दोनों एक साथ बैलेंसेस लिखे जाएंगे, जबकि बुक्स के अंदर कैश और बैंक का दोनों का अलग account बनाया जाता है, क्योंकि कैश की एंट्रीज कैश में की जाती है एंड बैंक की एंट्री बैंक के थ्रू होती है, दोनों की ट्रांजैक्शन अलग-अलग होती हैं। लेकिन यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक टोटल ट्रांजैक्शंस का बात करने वाले हैं, कैश या बैंक की बात नहीं करने वाले। Receipt and Payment का मतलब है कि कितना पैसा आया, चाहे वो कैश की फॉर्म में आया चाहे वो बैंक में आया, दोनों के दोनों Receipt and Payment Account में हम लिखने वाले हैं। तो इसका ओपनिंग बैलेंस है चालीस हजार वहीं पर जो बैंक का बैलेंस दिया गया है ओपनिंग बैलेंस, वो है दो लाख दस हजार। ओपनिंग बैलेंस दे दिया कैश का और बैंक का। अब लास्ट में देखें तो क्लोजिंग बैलेंस भी दिया गया है आपको, लेकिन सिर्फ और सिर्फ कैश का ओपनिंग, Closing Balance दिया गया है, बैंक का क्लोजिंग बैलेंस नहीं दिया गया है। तो जब आप टोटल एंट्रीज कर चुके होंगे, जितना पैसा आया जितना गया, एंड टू क्लोजिंग बैलेंस यहां पर डाल रहे होंगे, तो आपको कैश का बैलेंस तो दिया गया है आठ हजार रुपये, यानी कि बैंक का जो भी क्लोजिंग बैलेंस आएगा वो आपका बैलेंसिंग फिगर अमाउंट जो होगा इस साइड का टोटल कर लेने के बाद, ये जितनी भी पेमेंट्स हैं ये लेस कर देने के बाद, एंड जो कैश क्लोजिंग बैलेंस है वो घटा देने के बाद आपका बैंक का क्लोजिंग बैलेंस आ जाएगा। अगर आपको एग्जाम में रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट बनाने को दिया जाता है तो वो इसी तरह से क्वेश्चन आएगा, एकदम सिंपल नहीं आएगा, आपको कुछ ना कुछ कैलकुलेट करने को देगा, एंड अगर आपने वो ठीक एक्यूरेट अमाउंट कैलकुलेट करके दे दिया तो एग्जामिनर के पास में कोई भी मौका नहीं बचेगा आपके नंबर काटने के लिए। तो चलिए अब आगे के ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करते हैं। सब्सक्रिप्शंस रिसीव्ड, सब्सक्रिप्शंस क्या होता है जान लीजिए दोस्तों। सब्सक्रिप्शन एक इनकम होती है एक ट्रस्ट के लिए। किसी आ, कोई क्लब है, कोई ट्रस्ट है, वहां पर उन्होंने एक गेम्स अरेंज कर रखे हैं अपने मेंबर्स के लिए। जो मेंबर्स वहां पर एनुअल फीस प्रोवाइड कराते हैं या मंथली फीस प्रोवाइड कराते हैं, उन मेंबर्स के लिए कुछ गेम्स फैसिलिटी अरेंज की गई है। तो उस गेम्स फैसिलिटी अरेंज करने के लिए उन्होंने जिन मेंबर्स ने सब्सक्राइब किया हुआ है, सब्सक्रिप्शन लिया हुआ है, यानी कि वो पैसा देते हैं मंथली, वो सब्सक्रिप्शन फीस होती है एज ए इनकम ट्रस्ट के लिए, यानी ट्रस्ट के लिए वो इनकम है। तो सब्सक्रिप्शंस रिसीव्ड का मतलब है कि सब्सक्रिप्शन वाला पैसा मिला है जिसमें से इंक्लूडिंग पंद्रह हजार फॉर द ईयर दो हजार सत्रह अठारह, ये जो तीन लाख पचास पांच हजार है इसमें से पंद्रह हजार रुपए पिछले साल के हैं, दो हजार सत्रह अठारह से रिलेटेड है।
हमारा करंट ईयर जो चल रहा है, जिसकी accounting हम कर रहे हैं इस क्वेश्चन के अंदर, वो है 2018-19। ये पैसा पिछले साल से रिलेटेड रिसीव हुआ है। अब Receipt and Payment Account की बात करें तो यहां पर टोटल अमाउंट लिखा जाता है क्वेश्चन के अंदर, ना कि किस साल से रिलेटेड है वो अमाउंट। अगर हम इनकम एंड एक्सपेंडिचर account बना रहे होते, इनकम एंड एक्सपेंडिचर account में हम क्या ट्रीटमेंट करते इस चीज का, तीन लाख पांच हजार रुपए अगर आपने रिसीव किए होते, जिसमें से आपको कहा गया है कि पंद्रह हजार तो पिछले साल के हैं, 2017-18 के हैं, तो जो रिमेनिंग अमाउंट है दो लाख नब्बे हजार, ये सिर्फ और सिर्फ आप इनकम साइड में लिखते इनकम एंड एक्सपेंडिचर account के, लेकिन आप Receipt and Payment Account बना रहे हो इसलिए यहाँ पर ये फर्क नहीं पड़ता कि कौन से साल से रिलेटेड की अमाउंट है वो, बस ये फर्क पड़ता है वो रिसीव किस ईयर में हुई है। अगर करंट ईयर में हुई है तो यहाँ पर हम पूरा का पूरा अमाउंट लिखेंगे। उसके बाद में अगला पॉइंट, डोनेशन मिली है बिल्डिंग के लिए। अब ये स्पेसिफिक डोनेशन है, स्पेसिफिक कह रखा है कि बिल्डिंग के लिए मिली है, लेकिन Receipt and Payment में इस बात से फर्क नहीं पड़ता, वहां पर ये फर्क पड़ता है कि पैसा मिला है या नहीं। अगर मिल गया है तो उसको रिकॉर्ड कर लिया जाता है फॉर बिल्डिंग। पांच लाख रुपए की डोनेशन मिली है बिल्डिंग के लिए। अब उसके बाद में पोस्टेज एंड स्टेशनरी, अब यहाँ पर कुछ भी नहीं कह रखा कि ये पैसा आया है गया है, लेकिन यहाँ पर एक कॉमन सेंस लगाना शुरू करना पड़ता है एक अकाउंट्स के स्टूडेंट को। पोस्टेज एंड स्टेशनरी कोई इनकम नहीं होती, वो एक खर्चा होता है किसी भी बिजनेस के लिए, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए। जैसे पेपर लाना पड़ा, प्रिंटर की इंक, वो सब पोस्टेज एंड स्टेशनरी का खर्चा होता है और वो खर्चे की साइड में जाएगा, यानी कि Receipt and Payment में इतनी पेमेंट की गई है इन लोगों ने। अब किस ईयर से रिलेटेड है ना तो वो लिखा हुआ है, बस अपने को यहाँ पर by postage and stationery as a payment लिखना है क्योंकि ये पेमेंट की गई है।
उसके बाद में इंश्योरेंस प्रीमियम पे किया गया है including rupees four thousand paid in advance. Advance में पे किया है उसका मतलब क्या होता है कि अगले साल से रिलेटेड भी अभी पे कर दिया, लेकिन Receipt and Payment Account पे इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि अगले साल का पे किया है या पिछले साल का पे किया है। फर्क पड़ता है तो इस बात से पड़ता है कि पे किया है या नहीं। यहां पर पे किया गया है अट्ठाईस हजार रुपये, तो आप लिखो by insurance. Purchase of investment, इकतीस हजार की इन्वेस्टमेंट परचेज की है, तो परचेज अगर कुछ चीज की है उसके लिए पैसा देना पड़ा होगा, देना पड़ा है तो वो पेमेंट्स में आ जाएगा बाय इन्वेस्टमेंट। कितने का था? इकतीस हजार रुपए की इन्वेस्टमेंट परचेज की। उसके बाद में परचेज ऑफ इन्वेस्टमेंट के बाद में life membership fees. Life membership fees यानी कि अब ये लाइफ मेंबरशिप फीस क्या होती है, ये सब्सक्रिप्शन की तरह ही समझ लीजिए। जब कोई मेंबर पूरे साल भर की एक, जैसे कोई ट्रस्ट है, उन्होंने कंडीशन लगा दी कि हमारे ट्रस्ट के साथ जुड़ना है तो एक इतनी अमाउंट तो आपको पे करनी पड़ेगी पूरे के पूरे साल भर के लिए। उसके बाद में भी आपको मंथली सब्सक्रिप्शन तो पे करना ही करना होगा। तो ये लाइफ मेंबरशिप वही है, पूरे साल भर की इनकम एक बार किसी पर्सन को देनी पड़ी जो, लेकिन ट्रस्ट के लिए ये इनकम है। Life membership fees, life membership fees है थर्टी थाउजेंड रुपीज। उसके बाद में सैलरी पे की गई जिसमें से पांच हजार जो है वो दो हजार उन्नीस बीस से रिलेटेड है, यानी अगले साल से रिलेटेड है। लेकिन Receipt and Payment Account में इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता है कि किस साल से रिलेटेड है, फर्क पड़ता है तो इस बात से पड़ता है कि पे की गई है कि नहीं। तो पैंतीस हजार रुपये की सैलरी पे की गई है। टूर्नामेंट के खर्चे हुए तो टूर्नामेंट के खर्चे डाल दीजिए, टूर्नामेंट एक्सपेंसेस, टूर्नामेंट के खर्चे पंद्रह हजार रुपये के खर्चे हुए हैं। और उसके बाद में अब बात करते हैं लोकल रेंट। अब ये लोकल रेंट मान लीजिए ट्रस्ट ने किसी को अपने मेंबरशिप फीस के अगेंस्ट में कुछ लोकर भी ग्रांट किए हैं, लेकिन उस लोकर के लिए अलग से चार्ज किया गया है अपनी ऑर्गेनाइजेशन में। फॉर एग्जांपल जैसे कोई ट्रस्ट है, वहां पर उन्होंने स्विमिंग पूल बना रखा है, वहां पर अपना जो सामान रखने के लिए एक लोकर्स प्रोवाइड कराते हैं, लेकिन उस लोकर के लिए वो लोग चार्जेस लेते हैं, वो चार्जेस है लोकर रेंट। तो लोकर रेंट थर्टी फोर थाउजेंड ये इनकम है, ये ट्रस्ट पे नहीं करेगा कहीं पर भी जाके, तो इसको खर्चा मत मान लीजिएगा, ये एक इनकम है थर्टी फोर थाउजेंड, थर्टी फोर थाउजेंड। बस दोस्तों खत्म हो गया। अब इसको, इसको टोटल करते हैं, तीन दो पाँच, पाँच पचपन, पाँच और पाँच दस, दस पचपन, दस, तीन दो पाँच, पाँच पाँच दस, दस और दस और साठ, दस लाख साठ हजार, ग्यारह लाख दस हजार, ग्यारह लाख उन्नीस हजार, ग्यारह लाख उन्नीस हजार। फिर से एक बार काउंट कर लेता हूँ, दो तीन पाँच, पाँच दस, दस और साठ, दस लाख साठ हजार, दस साठ में पचास जोड़ा, ग्यारह लाख दस हजार, ग्यारह लाख उन्नीस हजार। ये वाली साइड का टोटल ग्यारह लाख उन्नीस हजार। अब इसमें से ये वाली चीजें लेस करनी है, पहले इनका टोटल कर लेते हैं। बीस और बीस चालीस, चालीस और तीन तिरालीस, तिरपन, तिरपन और तीस तिरासी, चौरासी, चौरासी और तीस एक चौदह, एक चौदह, एक उन्नीस, एक उन्नीस में पाँच जोड़ा एक चौबीस एंड एक चौंतीस, एक चौंतीस में जो आठ हजार तो बैलेंस है, एक बयालीस इस साइड का टोटल है, तो जो रिमेनिंग अमाउंट जो आ जाएगी वो बैंक account का बैलेंस आ जाएगा। आप इस एक लाख ग्यारह लाख उन्नीस हजार में से अगर एक लाख बयालीस हजार रुपये घटा देते हैं, जीरो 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 नौ में से दो गए सात, ग्यारह में से चार गए सात, सात बच गए दस, नौ, नौ लाख सत्तर हजार रुपये आपका बैंक का बैलेंस आ गया है।
तो ये था एक रिसीट एंड Payment Account बनाने का तरीका। बहुत सिंपल सा फॉर्मेट होता है, बहुत सिंपल सा आंसर होता है। बस जो पैसा आया वो लिखते जाओ, जो पैसा गया वो लिखते जाओ, एंड उसके बाद में आपका जो भी अमाउंट आ जाता है, बैलेंस रह जाता है, वो बैंक में चला जाएगा, या अगर कैश account सिर्फ है तो वो कैश के अंदर रह जाएगा। बस इतना सा होता है एक रिसीट एंड Payment Account. बहुत ज़्यादा कुछ टेक्निकलिटीज नहीं है। इनकम एंड एक्सपेंडिचर account अब हम शुरू करेंगे इसकी जस्ट बात, क्योंकि रिसीट एंड Payment Account का बस तरीका सिर्फ इतना ही है, इसमें कुछ भी नया नहीं आने वाला। आप किसी भी क्वेश्चन को उठा के कर लो, लेकिन आपको रिसीट एंड Payment Account दिया गया होगा क्वेश्चन में, वो जब आप बनाएंगे उसके अगेंस्ट में आप इनकम एंड एक्सपेंडिचर account बनाने को पूछा जाएगा, तो जब वो बनाएंगे वहां पर मेरी जरूरत पड़ेगी, मैं आपको समझाऊंगा कि कैसे एडजस्टमेंट्स करनी है सभी एडजस्टमेंट्स की इनकम एंड एक्सपेंडिचर बनाने के लिए। तो चलिए ये क्लास अभी के लिए इतना ही है, एंड इसके बाद अगली क्लास में मिलेंगे इनकम एंड एक्सपेंडिचर account के क्वेश्चन के साथ में, और भी जो इससे रिलेटेड छोटी-छोटी बातें हैं उनके लिए भी मैं आपको कंटेंट प्रोवाइड करूंगा, जिससे कि आपको एक अंडरस्टैंडिंग अच्छे से बने NPO चैप्टर के लिए। तो ठीक है दोस्तों, धन्यवाद, मिलते हैं अगली क्लास में।